Hello everyone, welcome to the Kapil classes for English. और आज की जो हमारी क्लास है वो एक रूट वर्ड को लेकर के है जो कि एग्जाम में one_word substitution की तरह आता है। तो आज जिस वर्ड के बारे में बात करूंगा उस वर्ड का नाम होता है क्रेसी। यूजुअली इस वर्ड का अगर मैं मीनिंग की बात करूं तो इस वर्ड का जो मीनिंग होता है वो होता है गवर्नमेंट, क्योंकि एग्जाम में बहुत बार ये वर्ड पूछा जाता है। जैसे आपने सुना होगा ऑटोक्रेसी, प्लूटोक्रेसी, डेमोक्रेसी आपने सुना होगा, हमारी जो कंट्री है डेमोक्रेटिक कंट्री है हमारी, तो डेमोक्रेसी। तो इसी को लेकर के कुछ वर्ड्स हैं, रूट वर्ड से मैं आपको वर्ड समझाने की कोशिश करूंगा और बहुत आसानी से आपको याद हो जाएंगे। सबसे पहला अगर मैं बात करूं, इससे पहले अगर आपको प्लूटो लिखा मिल जाए, देखो प्लूटो का मतलब होता है रिच, रिच पीपल, यानी कि एक ऐसी गवर्नमेंट, अगर ये तो ये वर्ड क्या बन जाएगा प्लूटो, तो ये वर्ड बन जाएगा प्लूटोक्रेसी। तो इसका मतलब हो जाएगा a government run by, a government run by rich people, यानी कि एक ऐसी गवर्नमेंट जो अमीर लोगों के द्वारा चलाई जाती है। तो अगर कहीं भी आप प्लूटोक्रेसी देखें तो उसका मतलब ये होता है, one_word substitution में इस तरह का आता है a government run by rich people, तो उसके लिए आप बोलेंगे प्लूटोक्रेसी। अगर यहाँ पर इससे पहले ऑटो लिखा जाए तो ऑटो की सेंस होती है वन पर्सन, यानी कि a government run by one person. अगर कहीं पर ऑटोक्रेसी लिखा जाएगा तो उसकी साफ-साफ डेफिनेशन होगी a government run by one person. और इसी के साथ साथ अगर लिखा जाए यहाँ पर ब्यूरो, अगर इससे पहले ब्यूरो लिखा जाए तो वो क्या बनेगा ब्यूरोक्रेसी। तो इसका मतलब होता है, आपने देखा ब्यूरो ऑफिसर्स होंगे, होते हैं, ब्यूरो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स जो होते हैं, ब्यूरो ऑफिसर्स आपने सुना ही होगा, मूवीज वगैरह में आप देखते होंगे। तो गवर्नमेंट रन बाय ऑफिशियल, जो इसकी डेफिनेशन है, अगर कहीं ब्यूरोक्रेसी लिखा जाता है तो इसकी डेफिनेशन होती है a government run by official. इसमें एक वर्ड और आता है जिसे मैं बोलता हूं अरिस्ट्रो। अगर अरिस्टोक्रेसी आ जाए तो इसका मतलब हो जाता है, अरिस्टो का मतलब होता है कुलीन उच्च वर्गीय लोग, इसका मतलब महान लोगों से है, यानी कि नोबल से है। तो a government run by noble भी लिखा सकता है, लॉर्ड्स भी लिखा सकता है, जो महान लोगों के द्वारा चलाई जाती है, चाहे वो दार्शनिक हो या कुछ भी हो सकते हैं। तो अरिस्टोक्रेसी आ जाएगा तो a government run by noble या a government run by lord आ जाता है। इसमें एक वर्ड और आता है जो हमारी कंट्री का है, दैट इज डेमो। डेमोक्रेसी अगर लिखा जाता है तो डेमोक्रेसी का मतलब होता है a government run by people. तो ये कुछ गवर्नमेंट्स होती हैं जो यूजुअली हम बोलते हैं, एग्जाम में इस तरीके का आता है, दोबारा सुन लीजिए, आता है तो इसका मतलब है a government run by rich people. अगर ऑटोक्रेसी आता है तो a government run by one person. अगर ब्यूरोक्रेसी आता है तो a government run by official. अगर एरिस्टोक्रेसी आता है तो a government run by noble या लॉर्ड भी हो सकता है। अगर डेमोक्रेसी आता है तो a government run by people. तो ये कुछ गवर्नमेंट्स थी जो यूजुअली एग्जाम में आते हैं। आप इस रूट वर्ड की तरह अगर इसको याद करेंगे तो आपको बहुत अच्छे से याद हो जाएगा। कोई क्वेश्चन क्वेरी हो kindly write in the comment box, kindly subscribe the channel, like and share also. Thank you very much.